हिंदी टीवी सीरियल्स में आज बेशक अलग-अलग तरीके की शोस बनते रहते हैं लेकिन एक समय था जब इंडस्ट्री में सास बहु वाले शोस ही बनते थे इस तरह के सीरियल में सासुमा अपने बहुआ पर काफी ज्यादा जूर्म किया करती थी जिस वज़े से सास बहु पर देखा जिस वज़े सास बहुत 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 हैं लेकिन वह बदले में हर ताने के जवाब देना चाहती थी हिमान्शी पराशक, टीवी सिरियल तेरी मेरी डोरिया में हिमान्शी साहिबा के रोल में दिख रही है, जिसका अपनी सास से 36 का आकड़ा है साहिबा को उसकी सास बिल्कुल पसंद नहीं करती जिस वज़े से वो साहिबा को घर से निकालने में लग रहती है साहिबा शो में बराड मेंशन पर राज कर रही है रूपम शर्मा रूपम शर्मा भी सीरियल तेरी मेरी डोरिया में नजर आ रही है शो में रूपम, सीरत के रोल में है, जिसकी उसके सास से बिल्कुल नहीं बनती हाला कि वो अपने सास को तीखे जवाब देती रहती है दिपिका सिंग तीवी की संसकारी बहुरानी है जो सीरियल दिया और बाती हम में नजर आए शो में संध्या के रोल में दिखी दिपिका सिंग के सासुमाथी भाबू जिससे हर कोई डरता था हाला कि संध्या ने भाबू को शान करा दिया देवलिना भटचार जी सीरिल साथ निभाना साथ्या में संसकारी बहू के रोल में दिखी और उन्हें भी सास के ताने खुब सुनने को मिले हाला कि कोकिला मूदी की बहू के कैरेक्टर में देवलीना ने अपने ससुराल पर खुब राज किया सुर्भी जोती सीरिल नागिन के तीसरे सीजन में सुर्भी जोती को काफी पसंद किया गया इस शो में सुर्भी की सास इच्छाधारी नाकिन थी और दोनों ही सास बहु में गहरी दुश्मनी थी सुर्भी शो में अपनी सास की हर चौल का जवाब देती थी और हिना खान टीवी सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है मेहिना खान ने अक्षरा को रोलने भाया जिनकी सास काफी स्वेट थी हाला कि इस सीरियल में कई बार अक्षरा को भी सास की खरीखोटी सुनने को मिली थी